नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि एनवीएस के द्वारा टीचिंग पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है, तो जो लोग भी इसका अप्लाई करना चाहते हैं आप लोग इसका अप्लाई कर सकते हैं। ओके, आपका इसमें जो है टीजीटी, पीजीटी और जो है मिसलेनियस कैटेगरी में बहुत सारे वैकेंसी है, तो जो लोग भी इसका अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आज आपको बताएंगे कि एनवीएस में आप यदि जो है लाइब्रेरियन पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगता है, इसका जो है सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसका जो है सिलेबस क्या है, सब कुछ आपको अच्छा से समझा दे रहे हैं। और यदि आपके पास लाइब्रेरियन का डिग्री है तो इसका अप्लाई आप जरूर करें। ओके, तो दोस्तों आइए आपको जल्दी से बताते हैं। और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आप जो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ओके, तो दोस्तों आइए जल्दी से हम लोग देख लेते हैं कि इसका लाइब्रेरियन का वैकेंसी कितना है। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, ये आपका जो है लाइब्रेरियन है और इसके लिए आपका जो टोटल वैकेंसी वो जो है 53 है। इसमें से आपका जो है जनरल के लिए, यूआर के लिए 24 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 है, ओबीसी एनसीएल के लिए 14 है और एससी के लिए 7 है और एसटी के लिए आपका जो है 3 इसमें वैकेंसी है और ओएच के लिए 1 है, एचआई के लिए 1 है और अदर्स के लिए 1 है। ओके, तो इतना आपका इसमें वैकेंसी है और इसके लिए आपका एज लिमिट क्या है तो आइए हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। और ये आपका जो है लाइब्रेरियन है वो टीजीटी रैंक का है, है ना, और इसको जो रखा है वो मिसलेनियस कैटेगरी ऑफ ये टीचर्स में रखा है, ग्रुप बी के टीचर्स में, और ये जो है लेवल 7 का जॉब है। ओके, आइए अब आपको जो है दिखा देते हैं अगला इसका एज लिमिट क्या है, आइए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए इसके लिए जो एज लिमिट है लाइब्रेरियन के लिए 35 ईयर्स है, यानी कि जनरल के लिए। और यदि आप ओबीसी हैं तो 3 साल का आपका जो ये छूट मिलता है वो मिलेगा, और यदि आप एससी एसटी हैं तो 5 साल का आपका जो छूट मिलेगा। ओके, तो दोस्तों आइए और अब इसका देख लेते हैं कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या मांग रहा है और जैसे कि इसेंशियल क्या है और आपका जो है डिजायरेबल क्या है। तो आइए हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आपका है लाइब्रेरियन का और ये आपका जो इसेंशियल है और ये आपका जो है डिजायरेबल है। ये मतलब जो आपका नहीं भी रहेगा तो चलेगा, है ना, लेकिन ये आपका जो रहना 100% क्या है ज़रूरी है। ओके, आइए अब आपको जो दिखाते हैं कि इसमें आपका क्या मांग रहा है कि आपको लाइब्रेरी साइंस में डिग्री होना चाहिए। आप यदि स्नातक किए हुए हैं लाइब्रेरी साइंस से तब आपका जो है कोई दिक्कत नहीं है, या आप सिर्फ जो है सिंपल ये ग्रेजुएशन है और उसके साथ यदि मतलब एक साल का आप ये जो है डिप्लोमा किए हुए हैं ये लाइब्रेरी साइंस में, तब आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों में से कोई एक होना चाहिए। और उसके बाद आपको जो है वर्किंग नॉलेज होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी में। ओके, और या फिर अदर जो भी रीजनल ये लैंग्वेज है उसमें आपको ये मतलब काम करना आना चाहिए। ओके, अब इसमें क्या है, ये इस तरफ हम लोग जो देखें डिजायरेबल में क्या है कि मतलब एक्सपीरियंस होना चाहिए, वर्किंग एक्सपीरियंस आपका जो है रेसिडेंशियल स्कूल में, और कंप्यूटर पे काम करने का जो है नॉलेज होना चाहिए, जानकारी होना चाहिए। ओके, तो दोस्तों इतना आपका ये लाइब्रेरियन के लिए क्वालिफिकेशन है, ज़्यादा नहीं है। यदि किन्हीं के पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन आपके पास जो डिग्री है तो आप इसका अप्लाई करें और अच्छा से जो है ज़बरदस्त जो है तैयारी करना आप स्टार्ट कर दें।
ये बहुत ही अच्छा जॉब है और आपका जो बहुत अच्छा जो है लेवल का जॉब है, है ना। आपको लेवल सेवन का जॉब मिल रहा है, कम बात नहीं है। ओके, हाँ, आपका जो मतलब स्टार्टिंग होगा साठ हज़ार से प्लस आपका इसमें मतलब स्टार्टिंग ही होगा। ओके, तो आप लोग अच्छा से इसका अप्लाई कर सकते हैं। अब आइए, अब आपको जो दिखाते हैं कि इसका जो है आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसमें Interview होगा या फिर क्या सब होगा, आइए आपको जल्दी से दिखा देते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये आपका यहाँ पे क्या है, मोड ऑफ सिलेक्शन है ना। तो आइए आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। तो इसमें आपका लिखा हुआ है कि जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे यानी कि सीबीटी और Interview के आधार पे होगा, है ना। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, however for the post of librarian the selection to the post will be done on the basis of performance of the candidates in the CBT only. कहने का अर्थ है कि जो लाइब्रेरियन का पोस्ट है उसके लिए जो सिलेक्शन किया जाएगा वो ओनली आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पे किया जाएगा। तो इससे स्पष्ट है कि आपका लाइब्रेरियन में कोई भी Interview नहीं है, है ना। तो बहुत सारे दोस्त का कमेंट्स आ रहा था, एक वीडियो डाले थे पिछला वाला कि NVS का वैकेंसी आ चुका है, तो बहुत सारे दोस्त कमेंट्स कर रहे थे कि इसमें Interview है या नहीं है लाइब्रेरियन में। तो अब आपका ये स्पष्ट हो चुका है कि लाइब्रेरियन में Interview नहीं है। ओके, अब आइए, अब आपको जो दिखा देते हैं कि इसका सिलेबस क्या है। तो दोस्तों देख लीजिए कि इसका आपका जो है लाइब्रेरियन का सिलेबस क्या है, आपका जो ये एग्ज़ाम होगा सीबीटी जो होगा, इसके लिए आपका जो है सिलेबस क्या दिया हुआ है। तो जैसा कि आप लोग ऊपर में देख रहे हैं कि टीजीटी के लिए और जो मिसलेनियस टीचर्स यानी कि आपको दिखाए थे कि लाइब्रेरियन को भी मिसलेनियस जो है टीचर में ही रखा गया है, है ना। तो ये आपका जो सिलेबस है वो लाइब्रेरियन के लिए भी है। ओके, अब आइए, अब आपको जो दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या रहेगा। तो सबसे पहले आपका जो है जनरल अवेयरनेस का रहेगा दस क्वेश्चन, है ना, वो आपका जो है दस नंबर का रहेगा और इंडिविजुअल जो है टाइम नहीं रहेगा, आपका एक जो है कंबाइंड रहेगा टाइम। ओके, वो आपका कितना रहेगा, तीन घंटा का रहेगा टाइम, तो टाइम आपके लिए एनफ है। ओके, अब आइए जनरल अवेयरनेस का दस क्वेश्चन दस नंबर का हो गया। अब आपका इसमें जो है ये रीजनिंग रहेगा, दस क्वेश्चन रहेगा दस नंबर का। और उसके बाद आपका जो है ये नॉलेज ऑफ मतलब आईसीटी यानी कि ये आपका जो इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेशन जो टेक्नोलॉजी होता है उससे आपको ये दस क्वेश्चन पूछेगा दस नंबर का। और उसके बाद आपको जो है ये टीचिंग एप्टीट्यूड्स ये दस क्वेश्चन पूछेगा दस नंबर का, है ना। और उसके बाद आपका ये जो है अस्सी नंबर, ये तो आपका हो गया कितना नंबर हो गया, चालीस नंबर का, दस नंबर ऊपर, और ये आपका जो है दस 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 यानी कि ये आपका हो गया चालीस नंबर का। ओके, और अब आपका जो है अस्सी नंबर का जो पूछेगा वो आपका जो है डोमेन नॉलेज से, यानी कि आप आपका यदि जो है लाइब्रेरियन का पोस्ट है तो अधिकतर जो आपका क्वेश्चन आएगा वो जो है मतलब लाइब्रेरियन के आधार पे आएगा, जो आपके ये सब्जेक्ट में होगा, जो आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं, जो आप मतलब जैसे कि डिप्लोमा में पढ़े होंगे, तो उससे संबंधित आपका क्वेश्चन इसमें अस्सी नंबर में पूछा जाएगा।
अब आप कहिएगा कि ये यहाँ पे कहाँ लिखा हुआ है, इसमें तो लिखा हुआ है कि आपका जो भी ये सिलेबस का है, ये टीचिंग बेस्ड का है, मतलब टीचिंग वाला भी आएगा। लेकिन अब देखिए यहाँ पे आपको ये दिखाते हैं कि कहाँ लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए नोट में कि for all subjects of TGT miscellaneous teachers part one to four will be common, यानी कि एक से चार तक जो रहेगा पार्ट वो आपका जो है सभी के लिए रहेगा, कॉमन रहेगा। ओके, ये वाला जो पार्ट है पचमा नंबर यानी कि अस्सी नंबर का जो पार्ट है ये आपका आ, मतलब जैसे यहाँ पे देखिए part five will be subject specific, यानी कि ये आपका जो है सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेगा। यानी कि मतलब जैसे कि कोई आ, मतलब जैसे कि ये आर्ट के लिए अप्लाई करेंगे, म्यूजिक के लिए अप्लाई करेंगे तो उनको म्यूजिक से पूछा जाएगा, है ना। तो अलग अलग जो भी आप ये सब्जेक्ट के लिए ये अप्लाई कर रहे हैं तो उससे आपको पूछा जाएगा, है ना। आप यदि लाइब्रेरियन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अधिकतर इस पार्ट में जो होगा आपका लाइब्रेरी से, लाइब्रेरी साइंस से आपका जो क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, तो टोटल आपका जो होगा वो 120 नंबर का क्वेश्चन होगा, है ना। आपका जो 120 क्वेश्चन होगा और 120 नंबर का क्वेश्चन होगा। ओके, आपका जो स्कोरिंग रहेगा वो भी 120 रहेगा और जो टाइम रहेगा वो तीन घंटा का टाइम रहेगा। और इसके अलावा आपका एक जो रहेगा पार्ट सिक्स भी रहेगा, उसमें आपको तीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये तीस नंबर का। और अब आपको इसमें क्या रहेगा, तो इसमें लैंग्वेज टेस्ट होगा, हिंदी से, इंग्लिश से और रीजनल लैंग्वेज से दस दस क्वेश्चन रहेंगे। ओके, आपको इसमें दस सौ मतलब जैसे दस दस क्वेश्चन में आपको ये चालीस परसेंट नंबर ईच लैंग्वेज में, ओके, आपका यानी कि जैसे दस क्वेश्चन में चार नंबर मतलब जैसे चार नंबर आपको लाना कंपलसरी होगा, तभी आपका ये सारा का सारा जो है चेक होगा। आप यदि ये हिंदी, इंग्लिश और जो भी रीजनल लैंग्वेज है उसमें आप क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आपका कोई भी पेपर चेक नहीं होगा। ओके, हाँ, यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है पार्ट ये वन टू फाइव आपका चेक नहीं किया जाएगा। ओके, तो आप लोग इस पे भी अच्छा से ध्यान दीजिएगा, जिनका मतलब हिंदी सही नहीं है या फिर आपका जो है रीजनल ये लैंग्वेज सही नहीं होगा, तो आप लोग अच्छा से इस पर ध्यान दीजिएगा कि कम से कम आप जो है क्वालिफाई कर पाए। ओके, अब आइए, अब जब बहुत सारे दोस्तों के मन में रहेगा ये कि आपका ये जो है रीजनल लैंग्वेज क्या सब रहेगा, तो आप यदि हिंदी भाषी के हैं, आप यदि मतलब जैसे हिंदी क्षेत्र के हैं तो हिंदी भी रहेगा रीजनल जो लैंग्वेज में, इसमें आपका जो असमी रहेगा, बंगाली रहेगा, गुजराती रहेगा, हिंदी रहेगा, कन्नड़ रहेगा, मलयालम रहेगा, मणिपुरी रहेगा, ये मराठी रहेगा, बोडो रहेगा, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, गारो, खासी, मिजो और इंग्लिश, है ना। तो आप यदि हिंदी क्षेत्र से हैं तो मतलब हिंदी आपका रहेगा जो है रीजनल लैंग्वेज, यानी कि ये तब आपका हो जाएगा दस दस बीस क्वेश्चन आपका जो है मतलब हिंदी से हो जाएगा, है ना। मतलब लेकिन वो आपका जो है ये दस और दस जो है रीजनल लैंग्वेज वाला हिंदी वो आपका मतलब अलग रहेगा। ओके, तो इस टाइप से आपका ये जो है मतलब ये एग्ज़ाम होगा। तो जो भी है दोस्त लोग, आप लोग अच्छा से इसका ये अप्लाई करिए, है ना। और आपको ये भी बता दे रहे हैं कि इसमें फ़ीस कितना है, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों का ये कमेंट्स भी मतलब आ रहा था कि इसमें फ़ीस कितना है और इसमें जो है निगेटिव है या नहीं है। तो आइए आपको जल्दी से दिखा देते हैं। तो दोस्तों इसमें आपका जो फीस है, आप यदि ये जो है लाइब्रेरियन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये आपका इसमें जो है फीस है पंद्रह सौ। ओके, आपको पंद्रह सौ आर एस फिफ्टीन हंड्रेड आपको फीस जो है लगेगा, जो थोड़ा मतलब ज़्यादा है, है ना। तो ठीक है, पोस्ट भी अच्छा है और इसमें फीस भी आपका जो है ज़्यादा ले रहा है, क्या करिएगा, देना पड़ेगा, है ना। तो आप लोग अच्छा से देख लिए इसका सिलेबस क्या है, इसमें Interview है या नहीं है, आपको अच्छा से सब कुछ समझा दिए, बता दिए। इसका जो है फीस कितना है वो भी आप लोग देख लिए। तो अच्छा से तैयारी करिए और एकदम पूरा मेहनत से करिए। और इसमें आपका जो मतलब अप्लाई होगा वो 22 जुलाई तक ही होगा, तो आप लोग अच्छा से जल्दी अप्लाई कर लें। ओके, ये मतलब जैसे कि लास्ट मिनट का वेट ना करें कि आपका जो है सर्वर स्लो हो जाए, कुछ हो जाए, आप लोग ये अप्लाई ना कर पाएँ। तो इसका जो जल्दी से जल्दी आप लोग अप्लाई कर लें। और एग्ज़ाम इसका सितंबर अक्टूबर तक मतलब जैसे कि हो ही जाएगा। ओके, आपका अभी इसमें जो है क्लियर नहीं किया है, लेकिन आपको जो है सितंबर अक्टूबर तक इसका एग्जाम ले लेगा। ओके, तो आप लोग इसका जो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर ले तो अच्छा होगा। और इसमें जहाँ तक निगेटिव का है तो निगेटिव भी है, यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख रहे हैं कि वन फोर्थ निगेटिव है। तो जो है आप लोग अच्छा से करें तैयारी, ये दम भर करें तैयारी। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से न्यू वीडियो लेकर, और इसमें जो है कोशिश करेंगे कि आपको हिंदी पे है ना अच्छा से अच्छा प्रैक्टिस वाला लाइक क्वेश्चन जो आपको जल्दी से जल्दी आपका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो प्रैक्टिस हो हिंदी में। तो आप लोग यदि पहले वाला वीडियो हिंदी का नहीं देखें तो कुछ मतलब जैसे कॉन्सेप्ट चाहते हैं तो हिंदी वाला सभी वीडियो को देख लें, और ये एमसीक्यू टाइप का आपका हिंदी का क्वेश्चन भी लाएंगे। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।